अभी हाली में G20 में शामिल होकर वापस लोटे कैनेडा के पीम जस्टिन टूडो बहुत बौख लाए हुए हैं। तबी तो तीन महीने पुराने मामले को लेकर भारत पर सवाल उठा रहे हैं। तीन महीने तक जस मामले पर उन्होंने कोई बात नहीं की, तीन महीने तक जस मामले पर भारत का कहीं कोई रोल उनको नजर नहीं आया। तक टूडो ने आरोप लगाए कि सिखनिता हरदीप सिंग निजर की हत्या के पीछे भारत सरकार हो सकती है। बात सुनिएगा, उनकी तरफ से कहा गया कि भारत सरकार हो सकती है। बढ़ सुनिए क्या कहा जस्टिन टूडो ने तो सुना आपने जस्टिन टूडो ने क्या कुछ कहा आप समझिए टूडो की भाषा पर अगर आप गौर करें तो केवल ये कह देना कि भारत सरकार उसके पीछे हो सकती है और बिना किसी क्रेडिबल सबूत के ये तमाम सवाल खड़े करता है आपको बता दें कि निजर के हत्या तीन महिने पहले हुई थी टूडो अब तक चुप क्यों थे ये बहुत बड़ा सवाल है आरोप तो लगा दिया लेकिन सिर्फ शक के आधार पर और इसके आधार पर भारत के शीर्ष राजनाई को भी भारत लौटने के लिए कह दिया गया जिसके बाद भारत सरकार ने भी कड़ा जवाब दिया और कैनडा के उच्चायूप को बुला कर कड़ी फटकार लगा गयी साथ ही आपको बता दे कैनेडा के उच्चायुक को जब बुलाया गया केवल चार मिनट की मीटिंग हुई और वो चार मिनट में वो गाड़ी से उतर कर दफतर तक पहुँचे M.E.A. के दफतर में अंदर पहुँचे और इतने देर में वो वहां से निकल कर आ गए और जब वो निकल कर आए तो उनका चेहरा पूरी तरीके से उतरा हुआ था इसके पीछे कहानी है कि टूडो की सरकार को बचाने में NDP के जगमीत सिंग का बड़ा रोल है और जगमीत पर खालिस्तान समर्थक होने के आरोप लगते रहे हैं और यही वज़े कि कैनड़ा की धर्ती से जो भी भारत विरोधी कतिविदिया होती रही है भारत उस पर सवाल उठाता रहा है और टूडो उसे नजर अंदास करते रहे हैं क्योंकि टूडो पर आरोप लगते रहे हैं कि टूडो कहीं न कहीं खालिस्तान समर्थकों का सपोर्ट लेकर अपनी सरकार को बचा कर रखे हुए हैं और ये एक बड़ी वज़े हैं जिस वज़े से भारत की तरफ से जितने भी मौकों पर सवाल उठाए गए टूडो उनको नजर अंदास करते रहे हैं और इसलिए कई मौकों पर भारत सरकार ने कड़ी नाराजगी भी जताई है लेकिन टूडो अपनी सरकार बचाने के लिए दोनों देशों के संबंदों की बली देने को तैयार दिख रहे हैं भारत ने कैनड़ा के उच्चायक को फटकार लगाई साथ ही सूत्रों के मुताबिक कैनड़ा इंटिलिजन्स के एक अधिकारी को भी पाँच दिन में भारत छोड़ने को कह दिया गया है अब सवाल यह है कि क्या खालिस्तान समर्थक कैनड़ा में इतने मजबूत हो गए हैं कि वहाँ के सरकार उनके दबाव में काम कर रही है ऐसे में क्या होगी भारत की रणीती ये समझाने के लिए हमारे साथ विदेश मामलों के जानकार संजीव श्रवास्ताब जोड़ गया है बहुत स्वागत है संजीव सार आपका सबसे पहला सवाल के आखर जस्टिन क्रूडो इतना बॉक लाए हुए क्यों है सबसे पहले बहुत धन्यवाद आपको मुझे आप शो में इन्वाइट करने के लिए देखें केनेडा की जो वर्तमान समय की जो कतविदिया है वो भारत बिरोधी दिखाई देती जिसके संदर्ब में भारत ने लगातार केनेडा से अस बास की मांगी कि ये जो तथा कतित खालिस्तान समर्थक है उनके बिरुथ केनेडा स्चिक एक्षन लेकर के दिखाए लेकिन केनेडा ने भारत के सारे आग्रहों के बावजूद भी सारे आपील्स के बाउजूद थी, कोई इस्टिक्ट एक्षन प्रॉपर एक्षन लिया नहीं लिया और जिसकों के लेकर के भारत में जाई रहा की चिंता थी, नाराजगी थी, और कनेडा के पृधानमंत्री जस्टिन चूडो, जी टुटी की लीडर्स की समिट में पार्टि क्योंकि भारत इस तरह की किर्विजियों को बड़ास नहीं करेगा, तो जाहिए कि कनेडा की जो जस्टिन चूडो की सरकार है, वो अभी भी उसने सारे आग्रहों के बाउजूद में एक्षन नहीं लिया है, और अब तो कनेडा यहां तक चला गया है कि उसने भारत के देते हुए और इस तरह के आरोप मरने की कोशिस किया है, जो कि जाहिए कि भारत ने इसको पूरी तरह से रिजक्ट तिया है, भारत के ऊपर इस तरह के तरह के अरोप को लगाना, जाहिए कि भारत और कनेडा के संबन्दों को और अधिक तनाव ग्रस्त करेगा, यह जो जिसके हत्या को लेकर जस्तिन टूडो अब सवाल उठा रहा है, तीन महीने पहले हत्या होती है, तीन महीने तक एक तो क्या कर रहे होते हैं, तीन महीने तक कहीं कोई सबुगाहाट नहीं होती, जी ट्वेंटी में भारत आते हैं, यहाँ पर जो तलखी दिखाई देती है भ खड़ा होकर इतना बड़ा आरोप लगा देता है बिना किसी सबूत के कम से कम कोई क्रेडिबिलिटी उस बात की तो दिखे कहीं। जोहागर अनितिक डल है उसको सपोर्ट कर रहा है और ये जो नियू डिमोकरिटिक पार्टी है उसका नेता जगमीत सिंग है जो की खालिस्तानियों के साथ उसके गहरे संपर्ख है चाहे वो हर्दीर सिंग निजर हो चाहे वो गुरुपत वन सिंग पन्नू रहा हो सभी के और जेस्टिन टूडो की सरकार अपने आपके अस्तित्यों को बचायने के लिए और आने वाले के एलक्शन में वोट बैंक की पॉलिक्स को करने के लिए उसका राजितिक लाव लेने के लिए वो वर्तमान समय में ऐसे अपीच करने की कुशिस कर रहे हैं ये टुस्टी करन करने हैं भारत के उपर भी जैसा कि आपने बिल्कुल इस पास्टूर से कहा कि उन्होंने पोटेंशियल सब्ट का इस्तिमाल की और ऐसे में वो इस बात का संकेत दे रहे हैं कि भारत के इसमें घुमिका हो सकती है वगरे वगरे ताकि ये करेड़ा के उनना तर्त्वों को ज पर आपने राजनेतिक हीतों को सादे की कोशित कर रहे हैं लेकिन उसके बदले में वह जिस चीज को दाओं पे लगा दे रहे है या जिसका बलिदान कर दे की तरह आगे बढ़ रहे हैं वह है भारत और कैनेडा के बड़े संबंध है मैं विश्व के दो बड़े लोकांत्र कि अब जिस तरीके से चाइना की जो प्रवितियां पूरे विश्व में बढ़ नहीं है उसको जान में रखते हुए कैनेडा के लिए ये भी आउशक है कि वो अपनी इंडो-पैसिफिक रीजन की जो नीटी है जो चाइना का जो चैलेंज है उसके लिए भी भारत के साथ रहे और एक ऐसे समय में कि जब कैनेडा और भारत के संबंदों को और अधी कहरा और प्रगाड करने की आउशक्ता थी ऐसे में कैनेडा के प्रधान मंत्री के द्वारा अपने राजितिक खीतों को साथने के लिए इस संबंदों को डाउं पे लगाना या उसे बल्दान करने की जब आगे बढ़ना मुझे रखता राजमक कदम है और इससे कैनेडा की सरकार को इसकी इमेज को एक घर अधका लगेगा भारत और कैनेडा के जो संबंदों में जो तनाव आया है मैं उसके आने वाले समय में कोई जल्द सुधार की समावना नहीं देखता हूँ यह बहुत आहम बात आप कह रहे हैं लेकिन एक बात मैं इस बीश में आपसे समझना चाहूँगा क्या वाकई कैनेडा के लिए हम की यह कह सकते हैं कि जो खालिसतानी सोच के लोग오yunारि में रुप इतने हावी हो गए हैं कि कैनेडा की सरकारित внутри या नहीं कि अधकी पुद इसी अप्रोच के साथ कारे कर रहा है कि वो अपण सरकार ko बचाने के пойए संबंद है भारत और कनें जो बड़े लोगताने इसे अंद रास्टरों के संबंद है तो ये जो अपने रावितिक हीतों को साथ दे के लिए वो अपने बड़े देश के हीतों को दाव पे लगा रहे हैं जो कि अच्छी बात नहीं है जो कि एक गलक ट्रेंड है दूसरा में ये भी कहूंगा आदर जी कि वर्तमान समय में पूरे विश्व में जो आतंकवाद और जो एक ग्लूबल जो एक संघर्ष चल रहा है उसको इस तरीके का उनका जो कदम है वो कमजोर करने का कारे करेगा इससे बारत और करेदा के संबन तो प्रभावित होई रहे हैं साथे साथ जो आतंकवाद के तदी जो लड़ाई चल रही है वो भी गेरे तरीके से भारत से क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं क्योंकि जिस वाक्त जस्टिन टूडो यहां पर थे जी ट्वेंटी के दौरान और जो कुछ उनके साथ हुआ और खास करके क्योंकि रिष्टों में तलखी पहले से है भारत लगतार मांग उठाता रहा है जस्टिन टूडो नजर अंदा बड़ा रोप लगा देते हैं तो सीधे तोर पर उनकी बॉकलाट है और कुछ समझ नहीं आया कि करें क्या या अपनी इमेज कैसे सेव करें अपने देश में प्रदार मंत्री टूडो की जो अधूर दर्शीता उनकी जो नगरात्मक सोच को दर्साता है यह बात बिल्कुल स अपने जो पर आप यह बात होई उसमें यह बात हो इस पर सदों में कहा था जो अप यह जो एंटी इंडिया एक्टिविटीटीज हैं उसके ऊपर लगाम लगाए उसके ऊपर इस्टिक टैक्शन ले करके दिखाए और भारत के पदान मंत्री ने अपनी गहरी चिंता भी ब जो ग्लोबल बायोफ्यूर अलाइंस के रिए समच कर एकर था उसके बाद जो लंच हुआ उसमें भी वो सामिल नहीं होगी तो इस तरीके की जो इस तरीके की जो पता है उनसे यह पता चलता है कि वो अपनी यात्तरा से संतुश्च नहीं थे और जब वो आपर गए तो उन पर अगर वो एक्शन्स लेंगे और उजाईदे की केनेडा जैसे बड़े राष्ट के पधान मंत्री हैं, उनकी ये जम्यदारी बनती है, कि अभी भारत के पधान मंत्री ने उनसे कुछ एक्शन लेने के लिए कहा है, तो उसको वो सकारादमक तरीके से लें, ना कि जो भारत के कहात हो सकता है, इस तरीके की आगर बात करेंगे, तो जाहिद है कि ये आपकी आधूर दर्शीता को, आप परिपक्वता को दिखाता है, और इससे भारत हो करेंडा के समंदों में और अधिक पनाव आएगा, लेकिन अंतिम बात मैं ये इस संदर में कहूंगा, कि वो इस खालिस्तान समर्टक का ये बहुत हम बात करेंगे, और कई लोग बड़ी संक्यावी वहाँ पर रहते हैं, और कई लोग तो पीडियों से वहां पर रहे रहे हैं, सवाल ये स्टूडेंट्स भी हैं, बहुत सो लोग पहले से वहां पर मौजूद हैं, और सभी उस सोच के नहीं है जिस सोच की तरफ टूडो लेकर जाना चाहते हैं जिस सोच के दबाव में टूडो यह सब कर रहे हैं तो ऐसे में उनके लिए भी तो दिक्कत एक खड़ी हो जाएंगी सर दिक्कत तो निसंदे होगी और यह जो वर्तमान में केनेडा की सरकार का जो एप्रोच है यह मंत्री टूडो और उनकी जो सरकार का जो चरित्र है जो अल्फमत की जो सरकार है वो उसकी वज़ासे है और मेरा ऐसा मानना है और अभी भी मैं इस बात की आर्शा रखता हूँ विश्वास रखता हूँ कि जो अगले एलेक्शन होंगे उसके बाद जो नई सरकार आईगी और नई सरकार का जो स्वरूप होगा चरित्र होगा उसमें भारत और करेंड़ा की संभनों में सुधार आने की संभावना है लेकिन वर्तमान समय में जो कि सरकार अल्फमत में है तो अपने आस्तित्यों को बचाए रखने के लिए वो भारत विरोधी तक्तों के साथ है तो जाइब है कि वो अपने बाविश्य को बेतन नहीं बना सकेगा और भारत जो कि विश्यों का सबसे बड़ा लुक्तांतिक राष्ट्र है विश्यों की सबसे तेज गती से बढ़ती हुई अर्थव्योस्ता है भारत एक जिमेदार ब्यवाल के लिए भी जाना जाता है वासुद्यों की भावना के साथ भारत कारे करने वाला लाष्ट्र है इसके साथ ऐसे बड़े लाष्ट्र के साथ अपने संद्मों को अगर आप खराब करते हैं तो यह आपने लिए भी समझाहिं खड़ी करेंगे जैसा कि आपने कहा कि भारत और कनेडा के बीच में अगर लेकिन अब तो यह संभावना है फिलहाल ठंडे बस्ते में जाते हुए दिख रहे हैं क्योंकि जिस तरेके से पूड़ो सरकार के तरफ से कदम उठाया गया जो बाते भारत के खिलाफ कहीं गई भारत उसको कई स्विकार नहीं कर रहा है और भारत के तरफ से कड़ा अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें आमारुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूले ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंतर